दूसरी शादी तूटने का दर्द झेल रही है दलजीत मॉजल के लिए आक्ट्रिस को विदेशी पती ने किया चीट एक्स हस्बिन के पास वापस लॉटिंगी आक्ट्रिस तो निखिल से अलग होने के बाद शालीन संग करेंगी पैचा ये सारे सवाल हम नहीं बलकि सोशल मीडिया पर वो यूजर्स कर रहे हैं जिरोंने हाल ही में आक्ट्रोस दलजीत कौर का एक वाइरल पोस्ट देखा है जिसमें वो अपने एक्स हस्बिन शालीन भनोट को लेकर बात करती हुई नजर आई है इसी पोस्ट को देखने के बाद लोग ये अंदाजा लगा रहे हैं कि विदेशी पती निखल पतेल से अलग होने के बाद दलजीत अपने एक्स हस्बिन शालीन भनोट संग पैच अप कर सकती है दरसल इंदरों दलजीत काफी बुरे वक्त से गुजर रही है वहीं निखिल अपनी गर्फेंट संग खुब अच्छा टाइम स्पेंट कर रहे है तो इधर दलजीत को लगातार हर मुश्किल का सामना खुद ही कर रहे है बेटे जेडन को समालने की जिम्यदारी भी उनी के कंदों पर आई हुई है तो इसी बीज एक फैन ने उन्हें सला दे दी कि वो अपने एकस हस्बेन शालीन भनौत संग पैच अप कर ले और उनके पास वापस चली जाए इस फैन का कहना है कि इस बुरे वक्त में उन्हें शालीन भनौत से मदद मागनी चाहिए दलजीत का और के एक पोस्ट पर उनके फैन ने कॉमेंट करते हुए लिखा शालीन से बात करके उनसे पैच अप कर लो तो इस फैन की सुझाव पर दलजीत भी अपना जवाब देने में पीछे नहीं रही दलजीत ने फैन को रिपलाई देते हुए लिखा उसने ना तो मेसेज किया और ना ही कभी मिलने आया मुझे नहीं लगता वो इंट्रस्टेड है कि उसके बेटे के साथ क्या हो रहा है बहुत ही वियस्त होगा अब दलजीत के जवाब से यह साफ जाहिर है कि शालीन का उनसे कोई भी कॉन्टैक नहीं है उनके मताबिक शालीन को यह जानने में भी कोई दिल्चस्पी नहीं है कि उनके बेटी के साथ क्या होता है आपको बता दें कि दलजीत कौर और शालीन भनाट ने 2009 में शादी की थी दोनों का एक बेटा जेरन हुआ तो शादी के 6 साल तक दोनों साथ रहे फिर दलजीत ने उन पर घरेलोहिंसा का आरोप लगाया था दोनों के बीच इतने जगडे थे कि मीडिया में खूब चर्चा भी हुई महीं दलजीत ने पिछले साल 2023 में एनराय बिसनस में निखिल पटेल से शादी की थी निखिल पटेल पहले से तलाग शुदा थे और उनकी दो बेटिया भी है शादी के बाद दलजीत भी बेटे के साथ केनिया चली गई थी लेकिन 10 महीने बाद ही दलजीत ने निखिल से तलाग की कोट में अर्जी दी और बेटे के साथ इंडिया वापस लौट आई 24